जानी मानी जोतिशाचारी है डॉक्टर शिल्पी धर के पास जो पहले भी काफी भविश्वाने कर चुकी हैं और उनसे जानेंगे के आखिर अब आगे क्या दोजार चौविस की गणना क्या कहती है बहुत बहुत स्वागत आपका नमश्कार नमश्कार आप पूरा मैंने देखा कि अपने जोतिशाचारे का जो होता है ना कि पूरा महौल बना के आपने काफी भविश्वाने किया है शिल्पी जी और अब फाइनली देखिए NDA के पास नंबर्स भी हैं लेकिन सवाल आ रहा है नितिश और चंदरबाबु न और बीजेपी की सत्ता में आने के पूरे-पूरे चांसे है और नरंदर मोदी जी ही प्रदान मंत्री बनेंगे परंतु बिग क्वेश्चिन मार्क इस तिल वेन जैसे कि मैंने पिछली बार भी न्यूजेटीन पर कहा था तीन साल केवल और केवल तीन साल है नरंदर मोदी अच्छा आप कह रहे हैं कि दोजार चौविस में प्रदान मंत्री बन जाएंगे यानि कि पच्चीच अब्विस और सताइस इतना ही वक्त नरंदर मोदी जी के पार उसके बाद किस गढ़ना से कह रही है कुछ ऐसा हो जाएगा कि नरंदर मोदी जी हट जाएंगे हो सकता ह बीजेपी रहे बर नरंदर मोदी जी प्रदान मंत्री नहीं रहेंगे उनके पास केवल तीन साल हैं तो ये आपने कहा किसे केवल तीन साल हैं और जोतिश बड़े उसके साथ कहते हैं तो फिर बनेगा कौन हमारे पास जो जो ऑप्शन्स हैं अमिज जी की ऑप्शन्स हैं अ किस किस के chances हैं तो लीजी एक और भविश्यवानी हो गई है कि बनेंगे प्रधान मंतरी बनने जा रहे हैं लेकिन तीन साल बाद बदलाव होगा कौन होंगे नितिनगर्ड करी होंगे अमिच्शा योगी होंगे या और कोई नाम देखिए एक बड़ी हैरान करने वाली बात है वो यह है नरिंद्र मोदी जी विच्चक राशी से है नाम के अनुसार ठीक है उनका स्वामी होता है मंगल अमिच्शा जी जो है वो एरीजमेश राशी से है नाम के अनुसार और उनका भी स्वामी है मंगल, तो दोनों जो है बड़ी energetic leaders साबित होंगे, करी टकर तीन साल बाद होगी, अमिच शाजी और नितिन जी की, ये दोनों करी टकर में आएंगे, और दोनों में से कोई भी प्रदार मंत्री बन सकता, यह आप यह टैरो कार्ड के हिसाब से देख र दे रहे हैं, चंदर बाभू नाइडू भी दे रहे हैं, तो अगर आप कहती है कि यही BJP के अंदर से होंगे, तो क्योंकि BJP सिंगर लार्जिस पार्टी है, तो क्या बाहर का भी को हो सकता है चंदर बाभू नाइडू या नितिश कुमार? चंदरबाबु नाइडू जी का जो ये साल है बहुत ही शुब है करकराशी बहुत ही शुब साल है ये साल उनके लिए ठीक है आने वाले तीन सालों का चेक करना पड़ेगा पर ये साल जो है बहुत शुब है और बहुत ही स्थर प्रवती के इंसान है वो मैं इतना जरूर कहना चाहूंगी कि तीन साल बाद जो चंदर बाबु नाइडू जी है इनकी जिन्दगी में कुछ बहुत ही अच्छा होगा कोई अच्छी पूजिशन इन्हें मिल सकती मैं यह नहीं कहती प्रदान मंतरी बनेंगे बढ़ कोई अच्छी पूजिशन इन्हें इलोट होगी पार्टी द्वारा तीन साल बाद यह साल भी अच्छा है और तीन साल बाद और भी अच्छा है तो आप कहरें कि तीन साल बाद नरेंदर मोदी हट जाएंगे जी नरंदर मोदी जी का केवल जो राजयोग है सिर्फ और सिर्फ तीन साल का है इसके बाद दिक्कते आने शुरू हो जाएगी क्या दिक्कते यह कि पार्टी के अंदर कुछ होगा या वो खुद छोड़ देंगे विदिन पार्टी कुछ नो कुछ हो जाएगा और सिच्वेशन बहुत डामा डोल हो जाएगी लेकिन अमिज शाग आपने कहा कि उनका भी मंगल अच्छा है नितिन गड़करी का अच्छा है योगी अदितनाथ जी कर रहे गया था देखना वो चेक कर लेते हैं ये साल भी अच्छा है इनके लिए और जो आने वाले तीन साल है वो और भी अच्छ है मतलब इस साल के कंपेर जो तीन साल बाद की सिच्वेशन होगी वो योगी जी के लिए अच्छी होगी यूपी में इस बार जो भारती जंदापाटी की सीट्स काफी कम आई हैं, उनका असर पड़ेगा उनके? नहीं, असर नहीं पड़ेगा, ये हमें इस टाइम जो दिख रहा है एक ब्रह्म की तरह है, राहू की तरह है, इस टाइम पे जो दिख रहा है, वो आने वाले कल का संकेत नहीं है यूपी के लिए, तीन साल बाद परिस्तिती कुछ और होगी, योगी जी अट प्रेजन्ट उन में उनका और उद्धार होगा, तो वो भी आगे जाएंगे, ये जो हुआ है, इसका योगी जी से पार्टी की ज़रूर हार, बतलब हो कहेंगे हार हुई एक तरीके से, लेकिन जो योगी जी है, उनका आगे उन्नती है, अचा शिल्पी जी ये जो आकड़े आए हैं, ये ब भाहत्र कांकरा नहीं छूपाई, ये क्या आपको लगाए होना था या ये सवाविक था, क्या था, ग्रह ऐशी थी या सिर्फ नारा दिया गया था, क्योंकि आपसे भी काफी लोगों ने सवाल किये होंगे, तो ये क्या था? प्रजा की जीत हुई है, डेमोक्रिसी की जीत ह होंगी, बट जब भी ऐसी कोई result, ऐसा कोई result आता है, जब एक पार्टी का बहुत जादा excess में result नहीं आता है, ना महुम्मत नहीं आती, तो इसका मतलब ये होता है, कहीं न कहीं, प्रजा जो है, mixed तरीके से चुनाव कर रही है, एक तरीके से neutral चुनाव हो रहा है, dictatorship कहीं नह है, speculative काम में, बविश्यवानी का इतना रोल नहीं होता, है ना, ये speculative है, politics is speculative है, film industry is speculative, जहां आंकडे उपर नीचे पल-पल होते हैं, क्योंकि ये राहू से governed है, राहू अपने आप में astrologers के भी उपर माना जाता है, क्योंकि वो ब्रम का प्रतीक है, देवताओं को भी वो ब् नाम राशी से भी आप ये तो टैरो कार्ड के आपने कार्ड देखें, नाम राशी से अगर बात करें, तो नरेंदर मोदी का आप बार बर जिक्र करें, तीन साल बाद वो बदलाव होगा, ये उनकी टैरो कार्ड रीडिंग से देखा या नाम राशी से देखा ग्रह क्या है पंजाब की बात कर लेट multif पंजाब में बैठे हैं अभी आमादी पार्टी की सरकार है लोग सभा में तीन सीटे हैं सिर्फ हमाद भी पैटी जीत पाईए विदान सभा चुनाव दोजार 27 में है पंजाब में अगर आप नाम राशी की बात करें भगवन सिंग मान है सीम पंजाब के उनका क्या ग्रैदशा कहती है उनके टेरो काड क्या कहती है और राहू का साल है दो हजार 27 बगवत मान जी के जीतने के जो चांसेज है वो बहुत कम है दो हजार 27 में कम है नीची तोड़ पर बगवत मान जी बहुत अच्छे इंसान है कॉमेडियन है जैसे यूकरेन के प्रेजडेंट है और honestly काम करते हैं दिल से बहुत अच्छे हैं कॉमेडियन कभी किसी का बुरा नी चाह सकते हैं लेकिन politics है राजनीती है यहां किसी भी time कुछ भी हो सकता है है ना और दोजार 27 जो है राहू का वर्ष है पल्टी खाएगा जो अब है वो तब नहीं होगा मतलब situation बदलेगा बदलाव होगा अच्छा यह हो गया पंजाब की बात देश का क्या रहेगा इस कारेकाल में तीन अभी जो एंडे के सरकार बनी है भारत का क्या रहेगा जिस और इंडिया के लिए जो मेजर चेंजिस मुझे नजर आ रहे हैं वो मुझे नजर आ रहे हैं नौ के अंख पर यानि की अगले साल दो हजार पच्छिस नौ का अंख नौ देवियों का नौ दुर्गा का बहुत प्रभावशाली और प्रभल अंग हैं मेजर चीज इस पेश अस्ट्रोनाट्स जो उपर जाते हैं अंतरिक्ष में इस पे जो रिसर्च होगी और नए-ने साइंटिस उबर के आएंगे जो आने वाले सालों साल में नाम कमाएंगे उसकी खोज और उसकी रिसर्च दो हजार पच्छिस में शुरू हो जाएगी और दो हजार पच्छिस मे भारत का एक नाम जो है रोशन होगा विश्व में किसी ना किसी फील्ड को ले के टेकनिकल फील्ड को ले के और को ऐसा बड़ा बदलाव या कुछ संकट का कोई बादल तो नहीं संकट का बादल दो हजार सताईस में आ सकता है जब राहू प्रबल होगा अगला साल बहुत शुब है बारत के लिए बहुत जादा शुब है एकला सवाल अशिल्पी जी अब सवाल ये है कि राजनीती 2024 में पता लग गया कि कौन कहां पे खड़ा है राहूल गांधी कब प्रधान मंतरी बनेगी ये सवाल सबके जहन में है जी राहूल गांधी जी का जो समय है आने वाले कल में अच्छा होगा पर अंतु चाहे प्रधान मंतरी आने वाले वक्त में कोई भी बने जो कुर्बानिया आजादी के वक्त भगत सिंग जी ने या उन लोगों ने दी जन्होंने जान की कुर्बानिया दी उनकी जगा इस प्रियंका गांधी जी जब दोनो एक टाइम पे MP बनेंगे पहले तो जब दोनों एक टाइम पे MP बनेंगे जसे मैंने पहले का था कि प्रियंका गांदी के ग्रह अपने भाई के लिए बहुत शुब है, लेकिन शुब वैसे नहीं है रोज मरा की जिन्दगी में, शुब मतलब अगर दोनों एक टाइम पे MP पहले बनेंगे, तो जाके ग्रह चाल काम करेगी और आने वाला वक्त राहूल गांदी का होगा, खत्रे का समय है, खत्रे का समय है, तो राजनीतिक उतल पुतल देश में अभी नहीं होने वाली हिसाब से आप कह रहे हैं, तीन साल तक, उतल पुतल इसी साल होगी, जो यह हो रही है, जो हम देख रहे हैं हल्चल देश में एक दो दिन से, और फिलाल जो तीन साल है, वो नर